नमस्कार दोस्तों, मैं विकास त्रिवेदी आपके अपने YouTube channel Vikas study circle पर आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, यूपी स्पेशल यानी उत्तर प्रदेश की जानकारी के क्रम में आज हम लेकर आए हैं क्लास सिक्स। तो दोस्तों देखते हैं उत्तर प्रदेश के बारे में। सबसे पहला क्वेश्चन हमारा है, उत्तर प्रदेश में प्रथम विकलांग विश्वविद्यालय स्थापित किया गया था। दोस्तों उत्तर प्रदेश में प्रथम विकलांग विकलांग दोस्तों है विश्वविद्यालय कहाँ स्थापित किया गया था? चित्रकूट में। दोस्तों विकलांग विश्वविद्यालय चित्रकूट में उत्तर प्रदेश में सर्वप्रथम स्थापित किया गया था और इस विश्वविद्यालय का क्या नाम है? स्वामी रामभद्राचार्य विकलांग विश्वविद्यालय। स्वामी रामभद्राचार्य विकलांग विश्वविद्यालय। दोस्तों ये उत्तर प्रदेश का प्रथम विकलांग विश्वविद्यालय है। उसके बाद अगला क्वेश्चन हमारा है, गुरु गोविंद सिंह स्पोर्ट्स कॉलेज की स्थापना उत्तर प्रदेश में कहाँ की गई? दोस्तों Guru Gobind Singh sports college, Guru Gobind Singh sports college की स्थापना उत्तर प्रदेश में कहाँ की गई? लखनऊ। दोस्तों बहुत ध्यान से देखना, उत्तर प्रदेश हमारी आगामी आने वाली परीक्षाओं की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण रहने वाला है। तो दोस्तों अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में कंप्यूटर एडेड डिजाइनिंग परियोजना का केंद्र कहाँ स्थित है? दोस्तों उत्तर प्रदेश में कंप्यूटर एडेड डिजाइनिंग परियोजना का केंद्र कहाँ स्थित है? लखनऊ। दोस्तों इसका आंसर होगा लखनऊ। उसके बाद अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। उत्तर प्रदेश का एकमात्र मुक्त विश्वविद्यालय जाना जाता है। दोस्तों उत्तर प्रदेश का एकमात्र मुक्त विश्वविद्यालय कहाँ स्थित है? प्रयागराज। प्रयागराज उत्तर प्रदेश का प्रथम मुक्त विश्वविद्यालय विश्वविद्यालय प्रयागराज में स्थित है और इसका नाम है राजर्षि टंडन मुक्त विश्वविद्यालय। राजर्षि टंडन मुक्त विश्वविद्यालय प्रयागराज। उसके बाद अगला क्वेश्चन हमारा है, संगीत शिक्षा हेतु उत्तर प्रदेश में जो पहला संगीत महाविद्यालय स्थापित हुआ वह है। दोस्तों ये क्वेश्चन हमने आपको पिछली क्लासों में पढ़ाया है, तो आप लोग इसका आंसर दीजिएगा कि शिक्षा संगीत शिक्षा हेतु उत्तर प्रदेश का पहला संगीत महाविद्यालय कहाँ स्थापित हुआ और क्या है? तो दोस्तों इसका आंसर है भातखंडे संगीत महाविद्यालय लखनऊ और इसकी स्थापना 1926 में हुई थी। आपको हमने बताया था इसका पहले नाम क्या था, ये सब कुछ आप पिछली क्लासों में देख सकते हैं और आपने लिखा भी होगा। अगला क्वेश्चन है, भातखंडे संगीत महाविद्यालय को डीम्ड विश्वविद्यालय का दर्जा कब दिया गया? दोस्तों इसका डीम्ड विश्वविद्यालय का दर्जा 24 अक्टूबर 2000 को दिया गया। और दोस्तों उसके बाद अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश का सबसे पुराना विश्वविद्यालय क्या है, कौन सा है? दोस्तों उत्तर प्रदेश का सबसे पुराना विश्वविद्यालय इलाहाबाद विश्वविद्यालय है। इसकी स्थापना अठारह सौ सत्तासी में हुई। दोस्तों इसकी स्थापना अठारह सौ सत्तासी में हुई और इसे केंद्रीय विश्वविद्यालय का दर्जा 2005 में मिला। दोस्तों उत्तर प्रदेश का सबसे पुराना विश्वविद्यालय इलाहाबाद विश्वविद्यालय, जिसकी स्थापना अठारह सौ सत्तासी, इसको केंद्रीय विश्वविद्यालय का दर्जा 2005 में मिला।
उसके बाद दोस्तों अगला क्वेश्चन देखते हैं, उत्तर प्रदेश में बायोटेक पार्क कहाँ स्थापित किया गया? इसका आंसर होगा लखनऊ। उत्तर प्रदेश में बायोटेक पार्क लखनऊ में स्थापित किया गया। उसके बाद बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की ओर। रानी लक्ष्मी बाई बाँध कहाँ अवस्थित है? झांसी में। रानी लक्ष्मीबाई बाँध कहाँ अवस्थित है? झांसी में, बेतवा नदी पर। दोस्तों रानी लक्ष्मीबाई बाँध उपस्थित है बेतवा नदी झांसी पर। उत्तर प्रदेश में स्कूल ऑफ पेपर टेक्नोलॉजी स्थित है। दोस्तों उत्तर प्रदेश में स्कूल ऑफ पेपर टेक्नोलॉजी स्थित है सहारनपुर। दोस्तों सहारनपुर के बारे में हमने आपको बहुत सारी जानकारी दी है कि सहारनपुर उत्तर प्रदेश का सबसे उत्तरी जिला है और सोनभद्र उत्तर प्रदेश का सबसे दक्षिणी जिला है। तो दोस्तों उत्तर प्रदेश में स्कूल ऑफ पेपर टेक्नोलॉजी स्थित है सहारनपुर में। उसके बाद अगला क्वेश्चन, केंद्रीय मंत्रिमंडल द्वारा अनुमोदित राजीव गांधी पेट्रोलियम प्रौद्योगिकी संस्थान स्थापित किया गया है। कहाँ दोस्तों स्थापित किया गया है? जायस अमेठी में। केंद्रीय मंत्रिमंडल द्वारा अनुमोदित राजीव गांधी पेट्रोलियम प्रौद्योगिकी संस्थान। दोस्तों राजीव गांधी पेट्रोलियम प्रौद्योगिकी संस्थान कहाँ स्थापित है? जायस अमेठी में। उसके बाद अगला क्वेश्चन हमारा है, केंद्रीय उपोष्ण बागवानी संस्थान कहाँ स्थित है? लखनऊ में। दोस्तों केंद्रीय उपोष्ण बागवानी संस्थान लखनऊ में स्थित है। उसके बाद अगला क्वेश्चन दोस्तों हमारा है, सस्य विज्ञान सस्य वानिकी का राष्ट्रीय शोध केंद्र कहाँ स्थित है? झांसी में। सस्य वानिकी राष्ट्रीय शोध केंद्र हमारा झांसी में स्थित है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है दोस्तों, मौलाना मोहम्मद अली और दोस्तों अगला क्वेश्चन है, मौलाना मोहम्मद अली जौहर विश्वविद्यालय के नाम से एक अल्पसंख्यक शिक्षा संस्थान की स्थापना कहाँ की गई है? रामपुर में। दोस्तों मौलाना मोहम्मद अली जौहर विश्वविद्यालय के नाम से एक अल्पसंख्यक, दोस्तों अल्पसंख्यक शिक्षक शिक्षा संस्थान की स्थापना कहाँ की गई? रामपुर। दोस्तों अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में जैन एवं बौद्ध धर्म दोनों का प्रसिद्ध तीर्थ है। दोस्तों बहुत ध्यान से ये क्वेश्चन देखना, जैन एवं बौद्ध धर्म दोनों का प्रसिद्ध तीर्थ है कौशाम्बी। कौशाम्बी है दोस्तों। भारत कला भवन संग्रहालय कहाँ स्थित है दोस्तों? वाराणसी में। भारत कला कला भवन संग्रहालय वाराणसी में स्थित है। उसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, जनगणना 2011 के अनुसार उत्तर प्रदेश में महिला और पुरुष संख्या का अनुपात क्या है? दोस्तों 912 महिलाएँ, 1000 पुरुष। तो दोस्तों लिंगानुपात उत्तर प्रदेश का 912 है 2011 की जनगणना के अनुसार। दोस्तों अगला क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश में किस स्थान पर एक नाभिकीय ऊर्जा परियोजना स्थित है? दोस्तों ये उत्तर प्रदेश का एकमात्र है केवल, तो इस इसलिए ये बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाला है। इसका आंसर होगा नरौरा परमाणु संयंत्र बुलंदशहर। ये दोस्तों उत्तर प्रदेश के बुलंदशहर जिले में स्थित है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, गैस आधारित विद्युत संयंत्र है दादरी परियोजना। दोस्तों गैस आधारित विद्युत संयंत्र है दादरी परियोजना। उसके बाद अगला क्वेश्चन हमारा है, उत्तर प्रदेश में पाए जाने वाले प्रमुख खनिज। दोस्तों उत्तर प्रदेश में पाए जाने वाले प्रमुख खनिज कौन कौन से हमारे? चूना पत्थर, डोलोमाइट। ये दोस्तों उत्तर प्रदेश के सोनभद्र और मिर्जापुर ललितपुर डिस्ट्रिक्टों में पाए जाते हैं।
उत्तर प्रदेश में पाए जाने वाले प्रमुख खनिज हैं चूना, पत्थर, डोलोमाइट। उसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, उत्तर प्रदेश में सीमांत कृषक किन्हें कहा जाता है? दोस्तों सीमांत कृषक किसे कहा जाता है? एक हेक्टेयर से कम भूमि वाले किसान सीमांत कृषक कहलाते हैं। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, लाल मिट्टी किस जिले में पाई जाती है? दोस्तों उत्तर प्रदेश के किस जिले में लाल मिट्टी पाई जाती है? मिर्जापुर और सोनभद्र में। दोस्तों मिर्जापुर और सोनभद्र में लाल मिट्टी पाई जाती है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है दोस्तों, उत्तर प्रदेश का परीक्षा बाँध किस नदी पर स्थित है? दोस्तों उत्तर प्रदेश का परीक्षा बाँध किस नदी पर स्थित है? बेतवा नदी पर। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, सामूगढ़ का युद्ध। दोस्तों सामूगढ़ का युद्ध सोलह सौ अट्ठावन आगरा में हुआ, औरंगजेब और दारा शिकोह के मध्य हुआ था। दोस्तों ये दारा शिकोह के मध्य सामूगढ़ का युद्ध सोलह सौ अट्ठावन में सामूगढ़ आगरा में स्थित है और ये युद्ध दोस्तों औरंगजेब और दारा शिकोह के मध्य हुआ था, जिसमें दारा शिकोह हारा था और औरंगजेब जीता था। उसके बाद अगला क्वेश्चन है दोस्तों, उत्तर प्रदेश में किसान बही योजना कब लागू की गई? दोस्तों उत्तर प्रदेश में किसान बही योजना उन्नीस सौ बानवे ईस्वी में लागू की गई। उसके बाद अगला क्वेश्चन हमारा है, लवकुश बैराज किस नदी पर बनाया गया है? दोस्तों लवकुश बैराज गंगा नदी कानपुर पर, कानपुर में बनाया गया है लवकुश बैराज। उसके बाद हमारा अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश की जलवायु। दोस्तों उत्तर प्रदेश की जलवायु मानसूनी उपोष्ण है। दोस्तों उत्तर प्रदेश की जलवायु कैसी है? मानसूनी उपोष्ण है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, लखनऊ इमामबाड़ा किसने निर्मित कराया? दोस्तों लखनऊ इमामबाड़ा किसने निर्मित कराया? नवाब आसफ़ुद्दौला ने निर्मित कराया। लखनऊ इमामबाड़ा का निर्माण किसने कराया? नवाब आसफ़ुद्दौला। इसका निर्माण इन्होंने सत्रह सौ चौरासी, सत्रह सौ पचासी में कराया। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, सोनभद्र जिले का मुख्यालय कहाँ है? दोस्तों रॉबर्टगंज। सोनभद्र जिले का मुख्यालय रॉबर्टगंज में है। उसका सुहेलदेव वन्यजीव अभयारण्य कहाँ स्थित है? दोस्तों सुहेलदेव वन्यजीव अभयारण्य श्रावस्ती और बलरामपुर में स्थित है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, विष्णुप्रयाग किन नदियों के संगम पर है? दोस्तों अलकनंदा और धौली गंगा। दोस्तों विष्णुप्रयाग अलकनंदा और धौली गंगा के संगम पर स्थित है और विष्णुप्रयाग दोस्तों उत्तराखंड में उत्तराखंड में स्थान है विष्णुप्रयाग। देवप्रयाग दोस्तों विष्णुप्रयाग तो अलकनंदा और धौली गंगा के संगम पर स्थित है। देवप्रयाग देवप्रयाग अलकनंदा और भागीरथी के संगम पर स्थित है। उसके बाद महाजनपद काल में कौशाम्बी किसकी राजधानी थी? दोस्तों महाजनपद की राजधानी से एक क्वेश्चन बनता ही है, तो दोस्तों इसे बहुत ध्यान से पढ़ना। देखते हैं महाजनपद काल में कौशाम्बी किसकी राजधानी थी? वत्स। दोस्तों एक जनपद था वत्स, उसकी राजधानी कौशाम्बी थी। उसके बाद चर्चित झील मोराय कहाँ स्थित है? दोस्तों मोराय झील फतेहपुर में स्थित है। उसके बाद जौनपुर नगर की स्थापना किसने की? दोस्तों जौनपुर नगर, इसकी स्थापना फिरोज शाह तुगलक ने की थी। दोस्तों फिरोज शाह तुगलक ने 300 नए नगरों का निर्माण किया था और फिरोज शाह तुगलक ने जौन जौनपुर शहर की स्थापना भी की थी।
उत्तर प्रदेश में चीनी मिट्टी के बर्तन के लिए प्रसिद्ध है खुर्जा बुलंदशहर। दोस्तों उत्तर प्रदेश में चीनी मिट्टी के बर्तन के लिए कौन सा शहर प्रसिद्ध है? खुर्जा बुलंदशहर। चर्चित बिंदादीन किस नृत्य से संबंध रखते हैं? दोस्तों चर्चित बिंदादीन किस नृत्य से संबंध रखते हैं? कथक। दोस्तों ये उत्तर भारत का एकमात्र लोक नृत्य है कथक। उसके बाद अटाला मस्जिद कहाँ स्थित है? जौनपुर में। दोस्तों अटाला मस्जिद जौनपुर में स्थित है। उसके बाद जवाहर पावर स्टेशन कहाँ स्थित है? एटा में। दोस्तों जवाहर पावर स्टेशन एटा में स्थित है। दोस्तों आगरा शहर की स्थापना किसने की थी? सिकंदर लोदी ने। दोस्तों सिकंदर लोदी ने 1504 ईस्वी में आगरा शहर की स्थापना की थी और जवाहर पावर स्टेशन एटा में स्थित है। पांचाल महाजनपद की राजधानी अहिछत्र थी। दोस्तों पांचाल महाजनपद 16 महाजनपद थे। तो दोस्तों वत्स की राजधानी कौशाम्बी थी और पांचाल की राजधानी अहिछत्र। नेपाल की सीमा से उत्तर प्रदेश के कितने जिले सीमा बनाते हैं? दोस्तों ये क्वेश्चन पिछली बार UP triple S C PET में पूछा गया था कि नेपाल से सीमा बनाने वाले कितने राज्य हैं, कितने जिले हैं। उसमें दोस्तों क्वेश्चन आया था कि कितने राज्य हैं। तो दोस्तों पिछली बार अगर राज्य आया तो इस बार चांस बनते हैं कि जिले की आ जाए। तो दोस्तों उत्तर प्रदेश के सात जिले सीमा बनाते हैं और दोस्तों राज्य बनाते हैं पाँच। तो दोस्तों सात जिले कौन कौन से उत्तर प्रदेश के सीमा बनाते हैं? पीलीभीत, लखीमपुर, बहराइच, श्रावस्ती, बलरामपुर, सिद्धार्थनगर और महाराजगंज। दोस्तों ये डिस्ट्रिक्ट नेपाल से सीमा बनाते हैं और नेपाल से उत्तर प्रदेश की सीमा पाँच सौ उन्यासी किलोमीटर है। दोस्तों पाँच सौ उन्यासी किलोमीटर है। नेपाल से सीमा उत्तर प्रदेश के सात जनपद बनाते हैं, पीलीभीत, लखीमपुर खीरी, बहराइच, श्रावस्ती, बलरामपुर, सिद्धार्थनगर और महाराजगंज। दोस्तों नेपाल से सीमा पाँच राज्य बनाते हैं। भारत के पाँच राज्य नेपाल से सीमा बनाते हैं। उसके बाद अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। परीक्षा बाँध किस नदी पर स्थित है? अभी आपको आपने पढ़ा था। परीक्षा बाँध बेतवा नदी पर झांसी में स्थित है। नरसिंह नृत्य प्रचलित है ब्रजभूमि मथुरा में। दोस्तों नरसिंह नृत्य प्रचलित है ब्रजभूमि मथुरा में। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, हाथ की छपाई के लिए प्रसिद्ध है फर्रुखाबाद। दोस्तों हाथ की छपाई के लिए प्रसिद्ध है फर्रुखाबाद। उसके बाद अगला क्वेश्चन हमारा है, इंडियन टेलीफोन इंडस्ट्री स्थित है। दोस्तों इंडियन टेलीफोन इंडस्ट्रीज स्थित है नैनी प्रयागराज। दोस्तों नैनी प्रयागराज। सबसे पहले किस वंश के शासक ने चांदी के सिक्के जारी किए थे? दोस्तों सबसे पहले किस शासक, किस वंश के शासक ने चांदी के सिक्के जारी किए थे? गुप्त वंश के शासक ने जारी किए थे और चांदी के सिक्कों को रुपया कहा जाता था। दोस्तों गुप्त वंश में चांदी के सिक्कों को रुपया कहा जाता है। तो दोस्तों आज का वीडियो यहीं पर समाप्त करते हैं। मिलते हैं अगली क्लास में उत्तर प्रदेश के उत्तर प्रदेश के क्रम में स्पेशल जानकारी लेकर। तो दोस्तों एक बार इस वीडियो को पूरा जरूर देखें और ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली क्लास में बेहतरीन क्वेश्चनों के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।